मैं मैं क्या कर रही हो आप ? क्या कर रही हो मतलब ? इधर आओ क्या है ये ? अपने तिरंगे का अपमान ? मैंने ही नहीं रखा इसे हिंदुस्तानी फौजी की आखे बाज से भी ज़्यादा तेज होती है चलो मान लिया आपने इस जंडे को यहाँ नहीं फेका अगर मेरी आखोंगे सामने कोई तिरंगे की बेज़ती करेगा ना तो आखे निकाल लूगा मैं उसकी क्या सिर्फ हम फौजी का ही कर्मे तिरंगे की हिफाज़त ? ये कोई ऐसी वैसी चीज है क्या ? अपने देश की आनबान शान है ये और तिरंगे की हिफाज़त सिर्फ फौजी का कर्म नहीं बलकि हर इंदुस्तानी का फर्ज है अरे जाना या टाई मत खराब कर मेरा बहुत देखे तिरे जैसे मेरे जैसे नहीं देखे होंगे तूने एक लड़की को थपड मारा ? लड़की को नहीं मारा बलकि बद्तमीज लड़की को मारा हमें ये नहीं सिखाय जाता कि किसी बेगुना इंसान पर अपना हांख भी उठाया जाए लेकिन इतना तो तुम्हें भी पता होगा कि अगर कोई इंसान अमारी तिरंगे की तरफ आँख उठा करके भी देखेगा तो ये इंदुस्तानी फौजी आँखे निकाल लेगा उसकी फौजी होने का बड़ा घमंड है तुझे ओकाती क्या है तुम्हारी घमंड नहीं फौजी होने का बहुत ही जादा घमंड है मुझे और इतनी उकात ही मेरी काफी है तुम जैसे लोग ना 25-30,000 की नौकरी करके ही खतम हो जाते हो और देख मेरी उकात 10 लाग की गाड़ी में घुमती हो तुम घुमो 10 लाग की गाड़ी में हमें 50 डिगरी गर्मी माइनस 50 डिगरी ठंडी तेज बारिश में भी बॉर्डर पे खड़े होकर अपने देश के लिए हस्ते हस्ते सीने पे गोली खाने में फक्र महसूस होता है यही हमें सुकून देता है तुम क्या जानो असली दिस व भागना मत बिना डरे सीने पे गोली खाने वाले गो थपड से डरा रही हो फाजी हूं एक इंच भी अपनी जगह से पीछे नहीं अटूंगा जिसे बुलाना है बुला ले मैं भी तुझरा देखूं उसे अपना देश प्रेम पहले दिखता है या फिर यह बहन रुक अभी समझ आ जाएगा दीडी यही है वो इंसान जितने मुझे थपड मारा है कितना मारा एक वो भी बहुत जोर का कम ही मारा था तुम एक फोजी के बारे में बुरा भला बोल रही हो समझ में आता है ये कौन है मैं सॉरी बट शायद आपकी बहन को जादा ही मॉडर्ण है इसे त इसने ये तिरंगा इधर फेका और जा रही थी वो फट गया था तो रख के क्या करती अच्छा फट गया था एक मैट मैम ये कितने का नोट है सौका अब कितने का है सौका अरे क्यों फटने से इसकी वैल्यू खत्म नहीं हुई मैं भी फेक देता हूँ इसे बड़े शर्म की बात है एक नोट फट जाने के बाद भी अपनी वैल्यू नहीं खोता है चाहे वो दस, बीस, पचास, सौ, हजार कितने का भी हो लेकिन हमारा तिरंगा जो अनमोल है वो फट जाने के बाद अपनी वैल्यू खो देता है लोग इसे फेक देते हैं अब आपको क पुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर हमेशा खड़े रह सकते हैं तो क्या तुम लोग एक तिरंगा नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए अपने देश के लिए